हलो फ्रेंड आप सब कैसे हैं देखे आज बनाई हूं सब्दाना के पापड जो बहुत ही टेस्टी पापड बनकर तयार हुई है और बहुत ही सौप पापड बनी है सब्दाना के पापड बनाने के लिए एक कटोरी सब्दाना लिए हैं मिकसर जार में डाल कर पीस लेंगे आधा आधा करके ही पीसेंगे एक बार साथ में नहीं पीसेंगे सारे सब्दाना हमारी पीस आ गई है इस तरीके से पापड बनाएंगे ने फिरेने बहुत जल्द पापड बनकर तयार होगी एक बरतल लिये हैं उसमें सब्दाना के आंटा को डाल देंगे और उसमें चार कटोरी पानी डालेंगे जिस कटोरी से सब्दाना लिये हैं उसी कटोरी से चार कटोरी पानी डालेंगे सब्दाना के चाहे कोई शीच का भी पापड बना रहे हैं तो पानी को नापकर ही डाले तो आपके पापड के परफेक्ट गोल बनकर तयार होगी देखे चार का टोरी पानी डाल दिये हैं अगर हमारे वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी फ्रेंटर वीडियो को लाइक करिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और सेर भी करिएगा कि इस तरीके से सभी लोग पापड बनाए बहुत जल्द बन जाने वाली पापड है स्वाद के उनसार नमक डालेंगे सिंधा नमक डालेंगे कि उनकी बरत में भी खा सकते हैं इस पापड को सब्दाना के है तो अगर सब्दाना के पापड बना रहा है न तो उसमें सिंधा नमक ही डाल कर बनाए जो बरत में भी खा सकते हैं, इस तरीके से सब्दाना को चलाते हुए पका लेंगे, देखे सब्दाना की घोल हमारी गाड़ी होने लगी है, सब्दाना को पीसकर बनाने से ना फुराने के छंजा ट्राती है ना जादा पकाने की बहुत ही कम समय में बन कर त्यार हो जाती है, पापड भी अच्छे बनते हैं, इस तरह से सब्दाना को बीच बीच में चलाते रहें, न तो सब्दाना ची पकने लगेगी, देखे सब्दाना की घोल हमारी गाड़ी हो गई है, थोड़ा दे डिर के लिए और पका लेंगे, एक चमच काली मिर्च लिए हैं, उसको जार मे पापड बना लिए फ्रेंड कमेंट करके जरूर बताईएगा, अभी मैं फर्स्ट बार ही सब्दाना की पापड आज बनाई हूँ, और भी आपके लिए पापड और चरोड़ी की रेस्पी लेकर आऊंगी, अब धूप बहुत तेज नी कर रही है, एक से डिर्ड दिन में ह हमारी पापड बन कर त्यार हो जाएगी, देखिए सब्दाना हमारी पग गई है, अग गैस को बंद कर देंगे, अभी सब्दाना देखने में पतला लग रहा है, लेकिन ठंडा होने के बाद जमने लगती है, ठंडा होने पर काली मिर्च और जीरा डालेंगे, देखिए सब काली भी जीरा डाल सकते हैं, जीरा और काली मिर्च को मिला लेंगे, गरम गरम में ही जीरा काली मिर्च नहीं डालें, जीरा फुलने पर हलका पीला पीला हो जाती है, तो पापर भी थोड़ा सा पीला हो जाएगी, अगर सफेद पापर बनाना चाहते हैं तो सिर्फ चिली फ फेद पापड दिखेंगे जीरा डालने पर थोड़ा सा पीला पन हो जाती है पापड सब्दाना के पापड बनाने के लिए देखे एक प्लास्टिक लिए हैं इसी पर पिछले साल भी पापड बनाये थे इस तरीके से चमच के मदद से पापड को बना लेंगे एक कटोरी सब् और देखें सारे पापड को इसी तरीके से बना लेंगे लिए वीडियो थोड़ी सीमारी अच्छी लगी फ्रेंटvenir के लेगे अगर सभानह के घोल तो लिए एक घड़ा होने लेंगे आगे करें के सुबा सुबा ही बनाएं देखी एक दिन की धूप लग गई है हमारी आधा पापर सुख गई है अब इसको इस तरीके से छुटा लेंगे साड़े को छुड़ा कर रात में पंखे के नीचे रख दें और आधा पापर पंखे के नीचे ही सुख जाएगी अकल होके थोड़ा बहुत धूप दिखा दिजेगा तो अच्छी तरीके से पापर सुख कर तयार हो जाएगी देखे पापड हमारी सुकर तयार हो गई है देखे कितने पतले पतले पापड बनकर तयार हुए है चलिए आपको तलकर भी बताते है देखे कितना छोटा छोटा पापड फूल कर कितना बड़ा बड़ा हो जाएगी इस तरीके से पापड बना कर खायेगा का फ्रेंड का कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा कि हमारी रेस्पी आपको कैसी लगी हमारे बच्चों को सब्दाना की पापड बहुत ही टेश्टी लगती है वह हमेंसे अपने भी तल कर खा लेता है पापड पर जिरामन पॉर्डर डाल कर खाता है उससे और टेश्टी ल